पर्दा है पर्दा,
इस कव्वाली ने सत्तर के दशक में पूरे भारत में धूम मचा दी थी। उस दौर की कव्वालियों में ये कव्वाली लोकप्रियता के मामले में टॉप पर रही थी। फिल्म में जब ये कव्वाली शुरू होती थी तो दर्शक नाचने लगते थे और सिक्कों की बरसात करने लगते थे। पूरे हॉल में सीटियां बजने लगती थी। उस जमाने में यह कव्वाली इतनी लोकप्रिय हुई कि जगह जगह लाउड स्पीकर पर यह कव्वाली बजाई जाती थी।
पर्दा है पर्दा है,
हर कार्यक्रम में इसे गाया बजाया जाता था।
पर्दा है पर्दा।
फिल्म Amar Akbar Anthony की इस मशहूर कव्वाली को पहले केवल रफी साहब से रिकॉर्ड कराया गया था, जिसे फिल्म में Rishi Kapoor पर फिल्माया जा रहा था। लेकिन बाद में इस कव्वाली में एक लाइन किशोर कुमार ने भी गाई। उस लाइन को फिल्म में Amitabh Bachchan पर शूट किया गया।
अकबर तेरा नाम नहीं,
आखिर इस कव्वाली में Amitabh Bachchan और किशोर कुमार का प्रवेश कैसे हुआ? इस वीडियो में मैं इसी मशहूर कव्वाली के रिकॉर्ड होने और इस कव्वाली की शूटिंग के बारे में दिलचस्प जानकारियां देने जा रहा हूं, तो आप बने रहिए हमारे साथ।
मेरे ख्वाबों की शहजादी।
दोस्तों, Amitabh Bachchan, Vinod Khanna, Rishi Kapoor, Neetu Singh, Parveen Babi और Shabana Azmi जैसे सितारों से भरपूर multi starrer film Amar Akbar Anthony का निर्देशन Manmohan Desai ने किया था। वह जमाना सुपरस्टार राजेश खन्ना और angry young man Amitabh Bachchan का था, जिनके लिए किशोर कुमार मुख्य आवाज बन चुके थे। उस दौर में ज्यादातर अभिनेता किशोर कुमार की आवाज को प्रधानता देते थे, लेकिन Manmohan Desai जी Mohammad Rafi साहब के परम भक्त थे और ऐसे में Manmohan Desai की फिल्मों में मुख्य गायक Mohammad Rafi ही होते थे। चाहे अभिनेता कोई भी हो, लेकिन इस फिल्म में तीन अभिनेता थे, Amitabh Bachchan, Rishi Kapoor और Vinod Khanna. Amitabh Bachchan के लिए तो किशोर कुमार गा रहे थे, जबकि Rishi Kapoor के लिए Mohammad Rafi गा रहे थे और Vinod Khanna के लिए मुकेश जी गा रहे थे। इस फिल्म में Mohammad Rafi की आवाज में तीन गाने थे, तैयब अली, प्यार का दुश्मन हाय हाय, शिरडी वाले साईं बाबा और मशहूर कव्वाली पर्दा है पर्दा।
पर्दा है पर्दा।
किशोर दा ने इस फिल्म में Amitabh Bachchan के लिए गाया था my name is Anthony Gonsalves.
My name is Anthony Gonsalves.
इसके अलावा किशोर कुमार ने ही फिल्म का टाइटल सॉन्ग Amar Akbar Anthony को महेंद्र कपूर और शैलेंद्र सिंह के साथ गाया था।
Amar Akbar Anthony.
इस फिल्म की एक खास बात यह थी कि फिल्म में एक समूह गीत था, हमको तुमसे हो गया है प्यार।
ओ हमको तुमसे हो गया है प्यार, क्या करें।
इस गीत को तीन दिग्गज गायकों Mohammad Rafi, किशोर कुमार और मुकेश ने दिग्गज गायिका लता मंगेशकर के साथ गाया।
हमको तुमसे हो गया है प्यार, क्या करें।
फिल्म संगीत के इतिहास में ये पहला मौका था जब इन चारों ने एक साथ कोई गाना गाया था। इस फिल्म के वैसे तो सारे के सारे गाने हिट रहे, लेकिन पर्दा है पर्दा कव्वाली ने तो लोकप्रियता के रिकॉर्ड तोड़ दिया। इस कव्वाली के पीछे एक बड़ा ही दिलचस्प और रोचक किस्सा है। फिल्म Amar Akbar Anthony के तमाम गाने रिकॉर्ड करने के बाद रफी साहब विदेश के दौरे पर चले गए। अब जब पर्दा है पर्दा कव्वाली की शूटिंग हो रही थी, उस समय अमिताभ बच्चन भी मौजूद थे। अमिताभ बच्चन को ये कव्वाली और इसकी सिचुएशन बेहद पसंद आई। उन्होंने निर्देशक Manmohan Desai जी से पुरजोश लहजे में कहा, इस गाने में हम भी कुछ करेंगे। ये सुनकर मनमोहन जी बेहद खुश हो गए, क्योंकि उस समय अमिताभ बच्चन छाए हुए थे। सिर्फ एक शॉट के लिए लोग अमिताभ बच्चन को सिर पर उठा लेते थे। इस गाने में एक लाइन है, अकबर मेरा नाम नहीं है।
अकबर तेरा नाम नहीं है।
निर्देशक के दिमाग में यह आइडिया आया कि जिस हॉल में इस कव्वाली को गाया जा रहा है, उस हॉल में दर्शकों के बीच अमिताभ बच्चन भी होंगे और वह इस गाने में लाइन को अपनी स्टाइल में नाचते हुए गाएंगे। यह लाइन थी, अकबर तेरा नाम नहीं है।
अकबर तेरा नाम नहीं है।
यह लाइन इस गाने में दो बार आई है। अमिताभ को यह आइडिया पसंद आया, वह भी इस शॉट की शूटिंग करने को तैयार हो गए और शूटिंग की तैयारी भी हो गई। लेकिन अचानक एक समस्या आ गई। पूरे गाने को तो Mohammad Rafi साहब की आवाज में रिकॉर्ड कर लिया गया था और उस गाने में जो पंक्ति अमिताभ बच्चन को गाना था वह इस तरह से थी, अकबर मेरा नाम नहीं है। अब गाने की इस पंक्ति अकबर मेरा नाम नहीं है की जगह अकबर तेरा नाम नहीं है का बदलाव करना था, इसलिए इसे फिर से रिकॉर्ड करना आवश्यक हो गया। लेकिन दिक्कत तो ये थी कि रफी साहब विदेश के दौरे पर गए हुए थे। Manmohan Desai जी ने उनको फोन किया और सारी स्थिति बताई। इस सुनकर रफी साहब ने कहा, ऐसी पंक्ति तो फोन पर गाकर भी रिकॉर्ड हो सकती है, लेकिन इस फिल्म में किशोर दा अमिताभ बच्चन के लिए गा रहे हैं, इसलिए ये एक पंक्ति आप किशोर दा से गवा लीजिए। रफी साहब ने यह तो कह दिया, लेकिन अब असली आफत तो यही थी, किशोर कुमार से यह बात कौन करेगा? वह मानेंगे या साफ साफ इनकार कर देंगे। Manmohan Desai ने फिर रफी साहब को फोन किया और सारी बातें बताई। तब रफी साहब ने एक मार्ग निकाला। उन्होंने कहा, मैं ही किशोर जी को फोन करके यह पंक्ति गाने के लिए कहता हूँ, वह मेरी बात जरूर मान लेंगे। उनकी बात सुनकर तमाम लोगों ने चैन की सांस ली। रफी साहब ने विदेश से किशोर कुमार को फोन किया और उनसे कहा, LaxmikantPyarelal ने फिल्म Amar Akbar Anthony में एक कव्वाली रिकॉर्ड की है। इस गाने में Amitabh Bachchan जी भी एक लाइन गाना चाहते हैं। दादा, आपसे मेरी प्रार्थना है कि आप वह पंक्ति गाएं, क्योंकि Amitabh Bachchan पर आपकी आवाज बहुत सूट होती है। रफी साहब के अनुरोध को किशोर कुमार ने सहर्ष स्वीकार कर लिया। किशोर कुमार ने संगीतकार LaxmikantPyarelal को फोन करके कहा कि रिकॉर्डिंग का समय तय कर लीजिए। उन दिनों किशोर कुमार बहुत ही व्यस्त गायक थे और उस गाने में केवल एक लाइन गाने से इनकार कर सकते थे, लेकिन उन्होंने रफी साहब के अनुरोध को फौरन मानकर अपनी विनम्रता का परिचय दिया। इस घटना से यह बात साबित होती है कि रफी साहब और किशोर कुमार एक दूसरे को कितना सम्मान करते थे। दोस्तों, आप जब पर्दा है पर्दा कव्वाली रिकॉर्ड कैसेट अथवा रेडियो पर सुनते हैं तो आपको यह पंक्ति अकबर मेरा नाम नहीं रफी साहब की आवाज में सुनाई देती है, परंतु फिल्म में इस गाने की पंक्ति किशोर दा की आवाज में सुनने को मिलती है।
अकबर तेरा नाम नहीं है।
तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। इस मशहूर कव्वाली के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, आप अपनी राय से अवश्य अवगत कराएं। अगले वीडियो में मैं फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों से जुड़ी जानी अनजानी जानकारियां लेकर फिर हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए अनुमति दें। नमस्कार।